नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत कर रही हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल आरोग्य इंडिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंबरा में दोस्तों क्या आप जानते हैं कि खाने की हर चीज को खाने का सही समय कौन सा है? अगर ये बिना जाने आप कोई भी चीज खाएंगे तो वो आपको फायदा तो नहीं पर नुकसान जरूर कर सकता है पर दोस्तों घबराइए नहीं आज के इस पैकेज में हम आपको यही बताएंगे कि कौन सी चीज कौन से समय पर खाने से आपके लिए बहुत लापकारी रहेगा कहते हैं कि फल, दूद, कॉफी, ग्रीन टीस सेहत के लिए लापदायक होते हैं लेकिन कि आप जानते हैं कि अगर इन खादे पदार्थों का सेवन सही समय पर ना हो तो यह फाइदे के जगह शरीर को नुकसान पहुँचा सकते हैं इसलिए जरूरी है कि इन खादे पदार्थों को उचित समय पर ही खाया जाए वैसे तो केले को स्वास्थिवर धक फल माना गया है केला बल बढ़ाता है लेकिन अगर केले को भूके पेट खाया जाए तो यह कैल्शियम मागनेजियम का संतुलन बिगार देता है जिससे पेट में जलन पैदा हो सकती है रात को सेब खाने से शरीर में आसिड अधिक बनता है जिससे खाना पचने में दिक्कत होती है इसलिए रात के समय कभी भी सेब नहीं खाना चाहिए सेब व अन्य फलों का सेवन सुबह के समय करें रिसर्च कहती है कि इससे कैंसर जैसे रोगों को भी रोका जा सकता है आजकल वजन कम करने के लिए लोग ग्रीन टी का सेवन बहुत करते हैं ग्रीन टी को इस्तमाल करने का बहतर समय खाने के बात का है भूके पेट ग्रीन टी पीने से शरीर को कोई फायदा नहीं होता है कौफी रात में पीना नुकसान दायक माना जाता है कौफी में कैफीन की मात्रा अधिक होती है इसलिए रात में कौफी पीने से नींद गायब हो जाती है इससे शरीर में पानी की कमी भी हो सकती है खाली पेट चाई कभी भी नहीं पीनी चाहिए इससे असिडिटी की तकलीफ बढ़ सकती है विशेशक ये कहते हैं कि चाई कभी खाली नहीं पीनी चाहिए चाई के साथ बिस्किट या नमकीन जरूर लें भूखे पेट दूद पीना नुकसान दायक माना जाता है दूद में saturated fat और protein होता है जो पेट की मासपेशियों को कमजोर कर सकता है देर राद दाल खाने से बचना चाहिए दाल में protein अधिक होता है जिससे पाचन क्रिया प्रभावित होती है खाना खाने के तुरंद बाद पानी नहीं पीना चाहिए खाने के पहले और खाने के 45 मिनट बाद पानी पीना पाचन क्रिया में मदद करता है सुभख खाली पेट दो गलास पानी पीना स्वास्ति के लिए लापकारी माना जाता है पेट का फैट कम करने के लिए सुबह उठकर आधा लीटर गरम पानी पिए ऐसा करने से आपका पेट चुटकियों में कम हो जाएगा तो दोस्तों स्वस्थ रहने के लिए हमारी बताई हुई इन बातों का जरूर ध्यान रखे हेल्दी, हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल आर्रोग्य इंडिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंपरा को धन्यवाद